हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो रिसेंटली Krishna Godavari basin में Methane Hydrate का एक बहुत ही बड़ा भंडार मिला है। तो यहाँ पे Methane Hydrate ये बेसिकली है क्या? तो इसको जो है ड्रिलिंग करके ऐसे समंदर से निकाला जाएगा। मीथेन एक्चुअली क्या है यहाँ पे, जिसको हम सी एच फोर के नाम से जानते हैं, इसकी यूज क्या है एज ए फ्यूल, इसके बारे में डिस्कस करेंगे और मीथेन के जो कैरेक्टरिस्टिक्स है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे from environmental science point of view के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक Subscribe नहीं किया है तो इसको प्लीज Subscribe कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो रिसेंटली अघरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट के जो रिसर्चर्स है, यहाँ पे जो है Krishna Godavari की जो बेसिन है, यहाँ पे Methane हाइड्रो Hydrate के बहुत ही बड़ा यहाँ पे डिपॉजिट मिला है जो बायोजेनिक ओरिजिन है। तो बायोजेनिक ओरिजिन इसका मतलब है कि बायोलॉजिकल फैक्टर्स के वजह से इसकी ओरिजिन हुई है, बायोलॉजिकल इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। अभी अघरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट ये किसके अंदर आती है? Department of science and technology. ऐसे क्वेश्चन भी आपको प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं यहाँ पे। तो इसमें यह देखा जा सकता है कि मीथेन के रिलेटेड इस टॉपिक से आपने कितना रिसर्च किया है। तो देखिए यहाँ पे Methane Hydrate जो है, ये Methane Hydrate और मीथेन दोनों अलग-अलग होती है। तो Methane Hydrate की फॉर्मेशन कैसे होती है? जब मीथेन गैस जो है यहाँ पे जो हाइड्रोजन बॉन्डेड वाटर के साथ high pressure and low temperature ocean के बॉटम में यहाँ पे क्रिएशन होती है, तब Methane Hydrate फॉर्म होती है। तो इसको अगर हम इमेज में देखेंगे तो ये देखिए, ये जो समंदर है इसमें ड्रिलिंग किया जाता है शिप में। तो क्या होता है कि यहाँ पे जो हाइड्रोजन बॉन्डेड वाटर होती है और मीथेन होती है, तो Methane Hydrate की यहाँ पे डिपॉजिट ऐसे यहाँ पे जो समंदर के एकदम गहराई में यहाँ पे जो है सी फ्लोर में यहाँ पे इसके डिपॉजिट पाए जाते हैं। तो इसको जो है ड्रिलिंग करके ऐसे निकाला जा सकता है। अभी आर्कटिक में Methane Hydrate जो है यहाँ पे पर्म, परमाफ्रॉस्ट जो है, परमाफ्रॉस्ट यहाँ पे जो है पाए जाते हैं। तो ये क्या होती है, एक स्नो जैसे यहाँ पे एक लेयर होती है, इसके नीचे जो है यहाँ पे ये फॉर्मेशन होती है। अभी देखिए समंदर के नीचे क्या होती है कि यहाँ पे टेम्परेचर काफी कम होगी, ऊपर भले ही ज्यादा हो लेकिन समंदर के जैसे नीचे जाएँगे एक लेवल के बाद यहाँ पे टेम्परेचर कम हो जाती है यहाँ पे, और यहाँ पे प्रेशर भी काफी ज्यादा है। तो, तो Methane Hydrate की फॉर्मेशन यहाँ पे जो है बहुत ही आसानी तरीके से होती है। तो इसको अगर हम लोग इंडिया के मैप में देखेंगे तो इस एरिया में जो है कृष्णा और गोदावरी के इस बेसिन में, इसको अगर जूम करके आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको पता लगेगा कि इस एरिया में जो है मीथेन की जो है यहाँ पे बेसिन में जो है यहाँ पे Methane Hydrate की डिपॉजिट मिली है। तो ये एरिया जो है वैसे भी इसमें ड्रिलिंग किए जाते हैं अलग-अलग। यहाँ पे अगर बात करेंगे जो, अ, ऑयल रिजर्व्स के हैं, यहाँ पे काफी सारे ऑयल रिजर्व्स भी पाए जाते हैं, तो बहुत ही महत्वपूर्ण एरिया है यहाँ पे। तो थोड़ा सा यहाँ पे मेन पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे जो है Methane Hydrate की जो डिपॉजिट मिला है Krishna Godavari के बेसिन में, बहुत ही रिच सोर्स है और बहुत ही ज्यादा क्वांटिटी में मिला है। तो एक एस्टिमेशन के हिसाब से यहाँ पे Krishna Godavari Basin, जिसको केजी बेसिन भी बोला जाता है शॉर्ट फॉर्म में, इतने Methane Hydrate मिला है कि यहाँ पे दुनिया में फॉसिल फ्यूल के रिजर्व का लगभग यहाँ पे डबल होगा। तो काफी यहाँ पे बड़ा यहाँ पे एक रिजर्व मिला है। तो देखिए यहाँ पे जो Methane Hydrate की जो डिपॉजिट होती है यहाँ पे, ये बायोजेनिक ओरिजिन है और इसको जो है अंडमान और महानदी के जो कोस्ट है यहाँ पे उसको उसमें पाए गए हैं। तो एक देखिए यहाँ पे 1 क्यूबिक मीटर Methane Hydrate, तो 1 क्यूबिक मीटर क्या होता है कि 1 मीटर का अगर आपने एक बॉक्स बना लिया तो इसका जो वॉल्यूम होगा ये 1 क्यूबिक मीटर होगा। तो 1 क्यूबिक मीटर में जितने Methane Hydrate होंगे तो इसमें से लगभग 160 से लेके 180 क्यूबिक मीटर्स का मीथेन जो है यहां से जो है प्रोड्यूस किया जा सकता है। तो मान लीजिए यहाँ पे 1 मीटर क्यूब के अंदर यहाँ पे जितने भी Methane Hydrate होंगे वहां से जो है लगभग 160 गुना से ज्यादा 180 गुना तक जो है मीथेन गैस प्रोड्यूस किया जा सकता है। अभी अभी थोड़ा सा यहाँ पे मीथेन क्या है इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो मीथेन जो है यहाँ पे एक क्लीन और इकोनॉमिकल फ्यूल इसको बोला जाता है। मीथेन जो है यहाँ पे कार्बन का एक मॉलिक्यूल और हाइड्रोजन के 4 मॉलिक्यूल से इसको फॉर्मेशन इसकी होती है, जो एक नेचुरली ऑकरिंग गैस है। तो इसकी जो प्रोसेस, इसकी जो फॉर्मेशन होती है बायोलॉजिकल प्रोसेस से भी हो सकती है, एबायोटिक प्रोसेस से भी होती है। तो बायोलॉजिकल प्रोसेस की अगर बात करेंगे, जो बायोजेनिक फैक्टर्स हम लोगों ने बात किया था, तो माइक्रोब्स जो होती है, छोटी-छोटी जो ऑर्गेनिज्म होती है, ये अंडरग्राउंड, अ, जो लेवल पे यहाँ पे रहती है, तो उसकी फॉर्मेशन जो होती है generation by generation microbial life जो वहां पे फॉर्मेशन होती है, तो उसके यहाँ पे से जो है मीथेन की प्रोड्यूस, प्रोडक्शन होती है, या फिर जो है, अ, जो भी एनिमल्स होती है, हर्बीवोरस एनिमल, उनके डाइजेस्टिव सिस्टम में जो भी माइक्रोब्स होती है उससे भी जो है, अ, जो मीथेन की प्रोडक्शन होती है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे जो काउडंग होती है, अलग-अलग खेतों में जो काउडंग, अ, रखे जाते हैं, तो वहां से भी जो है मीथेन की प्रोडक्शन की जाती है। गोबर गैस जिसको हम बोलते हैं, उससे भी मीथेन की प्रोडक्शन होती है। हम जो, अ, बर्नर में जो गैस यूज करते हैं उसका आपने कलर देखा होगा, थोड़ी सी पर्पल ब्लूइश कलर का होती है, उसमें भी से मीथेन गैस प्रोड्यूस किए जाते हैं। तो मीथेन गैस जो है सिर्फ बायोलॉजिकल फैक्टर से ही नहीं, एबायोटिक प्रोसेस से भी यहाँ पे उसको प्रोड्यूस किया जा सकते हैं। तो मीथेन गैस काफी यहाँ पे वॉलेटाइल होती है। जब भी ये एटमॉस्फेयर में रिलीज कर दिया, चाहे वो अर्थ में हो या फिर मार्स में हो, मीथेन जो है बहुत ही शॉर्ट लिव होती है, यानी कि ये एटमॉस्फेयर के साथ बहुत ही जल्दी मिक्स हो जाती है। तो क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं हमारे जो एटमॉस्फेयर में मीथेन की परसेंटेज कितना है?
ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के बतानी है। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे तो बात कर लेंगे मीथेन के बारे में। तो बात कर लेंगे मीथेन क्या है, Methane Hydrate के भंडार मिला है यहाँ पे मीथेन। तो मीथेन जो यहाँ पे है इसकी यूज क्या है, तो मीथेन को यहाँ पे सबसे बेस्ट यूज जो है एज ए फ्यूल, अलग-अलग ओवेन्स हो गए यहाँ पे, घरों में इसको यूज किया जा सकता है, वाटर हीटर में यूज किया जा सकता है, किल्स में इसको यूज किया जा सकता है, ऑटोमोबाइल हो गए, टर्बाइन में हो गई, एज ए फ्यूल इसको यूज किया जा सकता है। अभी लिक्विड मीथेन जो है इसको भी यूज किया जा सकता है रॉकेट फ्यूल के हिसाब से, जब लिक्विड ऑक्सीजन के साथ मीथेन की यहाँ पे रिएक्शन किया जाए तो लिक्विड मीथेन क्रिएशन होती है। यहाँ पे अलग-अलग साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स में भी लिक्विड मीथेन की यूज होती है यहाँ पे। तो मीथेन जो है यहाँ पे एक नेचुरल गैस होती है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए भी मीथेन को एज ए बर्निंग फ्यूल के हिसाब से यूज किया जा सकता है, जब यहाँ पे एज ए गैस टर्बाइन या फिर स्टीम जनरेटर से यहाँ पे जो है, यहाँ पे एनर्जी या इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस किए जा सकते हैं। अगर हम मीथेन को अलग-अलग हाइड्रोकार्बन फ्यूल से कंपेयर करेंगे, हाइड्रोकार्बन मतलब क्या है कि कार्बन और हाइड्रोजन मॉलिक्यूल उसमें अगर होगी तो उसको हाइड्रोकार्बन बोलेंगे। तो अलग-अलग हाइड्रोकार्बन फ्यूल के साथ अगर मीथेन को कंपेयर करेंगे तो मीथेन क्या करती है, बहुत ही कम अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस यहाँ पे रिलीज करती है, तो पर्यावरण को भी इससे क्षति नहीं पहुंचती है ज्यादा। दूसरी बात क्या है कि इसकी एडवांटेज देखिए कि मीथेन जो है यहाँ पे बहुत ही ज्यादा हीट प्रोड्यूस करती है यहाँ पे अदर ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से। अगर मान लीजिए कि यहाँ पे आपने जो है लकड़ी जलाया, कागज जलाया, तो उससे जितना हीट प्रोड्यूस होगा तो मीथेन ज्यादा हीट प्रोड्यूस करती है, because यहाँ पे लार्जर क्वांटिटी ऑफ जो है हाइड्रोजन मौजूद है। तो मीथेन जो है यहाँ पे कार्बन की एक मॉलिक्यूल है और इसमें जो है चार हाइड्रोजन मॉलिक्यूल जो है यहाँ पे फॉर्मेशन करती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग के सिस्टम से। तो ये जो है मीथेन का फॉर्मूला है। तो आशा करते हैं यहाँ पे जो है आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे देखिए आपको कई एंगल से भी पूछा जाता है किस एरिया में इसका ज्यादा रिजर्व हो गई, यहाँ पे कौन से एरिया में मिल सकते हैं, Methane Hydrate क्या है, Methane Hydrate की प्रोडक्शन कैसी होती है, यहाँ पे मीथेन की यूटिलिटी क्या है, मीथेन को किस तरीके से यूज किया जा सकता है। तो बहुत कुछ चीजें यहाँ पे जो है हमने डिस्कस किया। आशा करते हैं बहुत कुछ चीजें आपको यहाँ पे सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा इसको प्लीज Like कीजिए, इसको Subscribe कीजिए, इसको Share कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर होता है और भी हार्ड वर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए Studyrise, take care, thank you and जय हिंद।